कक्षा चार, बच्चे अपनी हिंदी व्याकरण की पुस्तक निकालिए और जैसे कि आपको विषय सूची में बताया था कि आपके जो अर्धवार्षिक परीक्षा है, उसमें आपके कहाँ से कहाँ तक आएगा तो आपके लिए इसमें सिलेबस लिखा गया था कि आपके जो सॉरी वार्षिक परीक्षा होंगी, उसका आपका है शब्द भंडार, विलोम शब्द, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, पर्यायवाचक शब्द, समूहवाची शब्द, विराम चिन्ह, मुहावरे। मुहावरे कल हम लिखना भूल गए थे, मुहावरे भी आएँगे। अपठित गद्यांश आएगा, पत्र लेखन आएगा, ठीक है, ये आपके जो वार्षिक परीक्षा होंगी उसमें आएगा। तो इसमें मुहावरे थे तो आपको मुहावरे सब याद करने हैं और मुहावरों का वाक्य प्रयोग भी करना है। जितने भी मुहावरे में अभ्यास है वो अभ्यास आपको याद करना है। ये देखिए, आपको किसी भी तरह से पूछे जा सकते हैं, मिलान करके पूछे जा सकते हैं या फिर मुहावरों का वाक्य प्रयोग पूछा जा सकता है, तो आपको सब याद करना है। अपठित गद्यांश में बच्चा आपके पास एक गद्यांश दिया जाएगा तो आ, उसी में से प्रश्न पूछे जाएँगे और उसी प्रश्नों के आपको उत्तर देने हैं। तो गद्यांश को पढ़ के ही आपको उत्तर देने हैं। तो आप पेपर में गद्यांश को ढंग से पढ़ेंगे, एक दो तीन बार पढ़ेंगे और फिर उसका उत्तर देंगे। अब है पत्र, यानी कि मित्र को पत्र लिखकर बताइए कि आपने जन्मदिन कैसे मनाया। आपको एक पत्र लिखना है जो हमने आपको कॉपी में लिखाया गया था, तो उसी कॉपी में लिख के वो जो पत्र लिख रखा है वो आपको बताना है और आपको क्या करना है, उसको ढंग से याद करना है और वही पत्र आपने आपके वार्षिक परीक्षा में पूछा जाएगा तो वही पत्र आपने लिखना है। तो ये आपकी विषय सूची है, जिन बच्चों ने नहीं लिखा वो फिर से लिख लेंगे कि वार्षिक परीक्षा में क्या क्या आएगा और आपको इन्हीं का ही अभ्यास करना है। यानी कि शब्द भंडार में विलोम शब्द याद करने हैं आपको, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द का प्रयोग करना है, किस प्रकार से हम अनेक शब्दों के लिए एक शब्द का प्रयोग करते हैं। पर्यायवाचक शब्द देना है, मतलब एक का आपको तीन तीन पर्यायवाचक शब्द याद होंगे। समूहवाची शब्द, समूहवाची शब्द भी याद करने हैं आपको। विराम चिन्ह वाला पाठ है, विराम चिन्ह के अभ्यास करना है पूरा। मुहावरे हैं, मुहावरों का आपको वाक्य प्रयोग भी करना है और अपठित गद्यांश और पत्र लेखन में मित्र को पत्र लिखना है। तो ये सब आप अपने अभ्यास में करेंगे और यही आपका वार्षिक परीक्षा का विषय सूची यानी कि वार्षिक परीक्षा की आपकी सिलेबस है। ओके।